नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। आइए जानते हैं शनिश्चरी अमावस्या पर भूल कर भी कौन से काम नहीं करने चाहिए। सूर्यपुत्र शनिदेव न्याय के देवता हैं। शनिदेव अच्छे कर्म पर हमेशा अपने भक्तों को अच्छा फल देते हैं और जो गलत काम करता है उसे वह सीख भी देते हैं और दंड भी देते हैं। उनकी कृपा मात्र से जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं रहती। अमावस्या हर महीने आती है, लेकिन शनिवार पर पड़ने वाली अमावस्या बहुत ही शुभ मानी जाती है, इसलिए इसे शनिश्चरी अमावस्या भी कहा जाता है। जिन जातकों पर शनि की साढ़े साती अथवा ढैया का असर होता है, उन्हें इस दिन अवश्य ही शनि को प्रसन्न करने का उपाय करना चाहिए। उन्हें शनि के मंत्र ओम प्राम प्रीम प्रौम सह शनैश्चराय नमः का जप करना चाहिए। अमावस्या के कारण शनिवार के दिन आपको कई सावधानियां भी बरतनी चाहिए। आइए जानते हैं ऐसे कौन से काम हैं जिन्हें शनिश्चरी अमावस्या के दिन नहीं करना चाहिए। शनिश्चरी अमावस्या के दिन तामसिक भोजन जैसे मांस मदिरा का सेवन से बचें और सात्विक भोजन ग्रहण करना चाहिए। वैसे तो मांस मदिरा का सेवन कभी नहीं करना चाहिए क्योंकि जीव हत्या पाप है, इसलिए ना सिर्फ आपको पाप लगता है बल्कि आपका मन भी अशुद्ध होता है। शनिश्चरी अमावस्या के दिन कभी भी गरीब व असहाय लोगों को परेशान नहीं करना चाहिए। शनिदेव की कृपा पाने के लिए इसे अपनी आदत में ज़रूर बना लें। शनिदेव गरीबों का प्रतिनिधित्व करते हैं। जो गरीबों का अपमान करता है उस पर शनिदेव की कृपा कभी नहीं रहती। इस दिन भूलकर भी अपने घर पर लोहा और लोहे से बनी चीज़ें, नमक, काली उड़द दाल, काले रंग के जूते और तेल घर में नहीं लाना चाहिए। बताया जाता है कि इनको घर में लाने से दरिद्रता आती है। साथ ही इस दिन पढ़ाई लिखाई से जुड़ी चीज़ें भी नहीं खरीदनी चाहिए। शनिश्चरी अमावस्या पर स्त्री और पुरुष दोनों को यौन संबंध बनाने से बचना चाहिए। गरुड़ पुराण के अनुसार अमावस्या पर यौन संबंध बनाने से पैदा होने वाली संतान को जीवन में कई तरह के कष्टों का सामना करना पड़ सकता है। इस समय शरीर, बुद्धि तथा मन में सामंजस्य बनाए रखना चाहिए। शनिवार के दिन भूल कर भी कैंची नहीं खरीदनी चाहिए। इस दिन खरीदी गई कैंची रिश्तों में तनाव लाती है। अगर आपको कैंची खरीदनी है तो शनिवार के अलावा किसी और दिन आप खरीद सकते हैं। इस दिन काली मिर्च और काले तिल भी खरीदना अशुभ माना गया है।
अमावस्या की रात किसी भी तरह की सुनसान जगह जैसे शमशान घाट या कब्रिस्तान जाने या उसके आसपास घूमने से बचना चाहिए। अमावस्या की रात नकारात्मक शक्तियां सक्रिय हो जाती हैं। अमावस्या की रात ऐसी जगह पर कई तरह की बुरी शक्तियां सक्रिय हो जाती हैं, इसलिए इन जगहों पर अमावस्या के दिन रात के टाइम नहीं जाना चाहिए। अमावस्या की सुबह देर तक भूल कर भी नहीं सोना चाहिए। इस दिन सुबह जल्दी उठें और काले तिल डालकर स्नान करें। इसके बाद सूर्यदेव को जल अर्पित करके पूजा पाठ करना चाहिए। शनिश्चरी अमावस्या के दिन किसी भी तरह के वाद विवाद से बचना चाहिए। घर में अशांति का वातावरण हमेशा नकारात्मक शक्ति को जन्म देता है। घर में वाद विवाद होने से पितरों की कृपा नहीं मिलती है। इस दिन स्नान दान से मोक्ष फल की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ उपाय जिनसे आप शनिश्चरी अमावस्या पर ये भूल कर भी नहीं करने चाहिए। दोस्तों, इस वीडियो को आप लाइक व शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही में अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि जो भी नई वीडियोस हम लोग अपलोड करें वो तुरंत आप तक पहुंचती जाएं। धन्यवाद।